साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि अभी तक हमने बहुत सारे पार्ट्स को कवर कर लिया है, तो बेसिकली अभी जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास है वो ये है कि जैसा कि आपका गैट बी और DBT JRF का रिजल्ट आ चुका है और कुछ बच्चों को ये प्रॉब्लम थी कि उनका स्कोर कैलकुलेट करने पर कुछ और आ रहा था और आरसीबी ने जो फाइनल स्कोर कार्ड आया वहाँ पे कुछ और था। तो अब उसमें तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं, बट यहाँ पर आज की जो ये नोटिस है, यहाँ पर FINAL ANSWER KEY GAT B का जो कि कल अपडेट कर दिया गया था और DBT JRF 2022 का भी FINAL ANSWER KEY आज अपडेट कर दिया गया है। तो आप यहाँ से अपनी चीज़ों को एक बार वापस से मिला सकते हैं। तो जैसा कि मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चन ड्रॉप हुए हैं, मतलब मान के चलिए 1, 2, 3 ये 5 क्वेश्चंस यहाँ पे ड्रॉप किए गए हैं इस पूरे में, जिसके ड्रॉप का अर्थ ये है कि वो नंबर सभी को प्रोवाइड कर दिया गया है, तो उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है जिसने भी वो पार्ट को अटेम्प्ट किया है। बट उसके अलावा भी बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर चेंज हुए हैं, तो आप उसको देख सकते हैं, जिसमें से मैं आपको एक चीज़ को मैं बता देता हूँ जो कि एक काफ़ी कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन इस बार DBT JRF में पूछा गया था और वो क्वेश्चन था, अगर आपने पेपर दिया होगा तो नॉच और डेल्टा से रिलेटेड था। तो यहाँ पर उन्होंने जो भी, मैं जहाँ तक मुझे क्वेश्चन पेपर याद है तो आंसर में उन्होंने फोर्थ दिया था, जिस ऑप्शन में दिया हुआ था कि नॉच और डेल्टा जो होते हैं वो सेम प्रिकर्सर सेल, राइट। ये वाला ऑप्शन जो कि अपने ऑफिशियल ANSWERKEY में डीबीटी ने दिया था, बट इस क्वेश्चन के अब आंसर को चेंज करके यहाँ पे मैं इसको डिफरेंट कलम से हाईलाइट कर देता हूँ। अब यहाँ पे चार, चौथे को चौथा ऑप्शन नहीं, यहाँ पे तीसरा ऑप्शन करेक्ट कर दिया गया है, जो कि बहुत ज़्यादा बच्चों ने उसको टिक किया था कि नॉच और डेल्टा जो होते हैं वो डिफरेंट सेल्स पे पाए जाते हैं, ठीक है, डिफरेंट सेल्स पर होते हैं, तो ये ऑप्शन को करेक्ट माना है अब FINAL ANSWER KEY में। तो खैर अब जो होना था वो हो चुका है, बट आप इस ANSWERKEY को एक बार वापस से देखिए और अपनी गलतियों को देखिए और FINAL ANSWER KEY से अपने नंबर को कैलकुलेट कीजिए। क्या पता कि आप FINAL ANSWER KEY के अकॉर्डिंग आपका नंबर उतना ही आ रहा हो जो एनटीए ने आपको दिया हो। तो इस चीज़ को आप वेरीफाई कर सकते हैं। बाकी इस टॉपिक को भी मैंने अपने लेक्चर्स में, वीडियो में कवर किया हुआ है, तो आप नॉच डेल्टा को वहाँ से आप फिर से पढ़ सकते हैं ताकि आने वाले एग्जाम्स में आपसे ऐसी गलतियाँ ना हो, जहाँ पे मैंने ये दोनों ही पॉइंट्स को बताया था, ठीक है, नॉच डेल्टा डिफरेंट सेल्स पे होते हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन है, तो ये आप देख सकते हैं। तो बाकी इसके आगे के लिए आप निराश मत होइए, पढ़ाई करते रहिए अपकमिंग एग्जाम आईसीएमआर और सीएसआईआर के लिए। बाकी अच्छा लगा हो ये वीडियो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं नए वीडियो में नए लेक्चर के साथ। Thank you very much.